अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो tenses के बारे में है कि टेंस क्या होते हैं और कितने होते हैं और कैसे हम इसको पढ़ सकते हैं। जो tenses होते हैं तो सबसे पहले तो हम ये देखें कि टेंस की डेफिनेशन क्या है ना। Definition, tense, the word tense is taken by, ठीक है, taken by Latin word tempus, यानी जो ये वर्ड टेंस है ना, ये एक लातीनी अल्फाज टेम्पस से अखज़ किया गया है, which mean, जिसका मतलब है, which mean time और एज, यानी वक्त या ज़माना। ये टेंस का वर्ड लातीनी अल्फाज के टेम्पस से अखज़ किया गया है, जिसका मतलब है वक्त या ज़माना। टाइम मतलब वक्त, एज मतलब ज़माना। अब जैसे आप लोगों को पता होगा कि हमारे पास वक्त कितने होते हैं। देखिए ना, एक तो ये काम है ना कि मैं ये काम कर रहा हूँ, ये प्रेजेंट है। जो मैंने कल काम किया था वो पास्ट था। अब जो मैं कल मज़ीद परसों काम करूँगा, ठीक है, या कल मैं सो के उठूँगा तो वो मेरा फ्यूचर होगा। तो कितने होते हैं टोटल? एक होता है प्रेजेंट, ठीक हो गया, एक होता है पास्ट, ठीक हो गया, और एक होता है फ्यूचर, ठीक हो गया। तो ये हमारे टेंस होते हैं टोटल, एक दो तीन। हमारे पास कितने ज़माने होते हैं? हमारे पास टोटल तीन ज़माने होते हैं। अब ज़रा फोकस करना कि ये हमें आगे क्या बोल रहा हूँ, क्योंकि कुछ स्टूडेंट यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं कि आगे क्या करना है। आप लोग इस तरह समझ लें कि तीन भाई हैं, ठीक है, प्रेजेंट पास्ट एंड फ्यूचर, तीन भाई हैं, हर एक भाई के चार चार बच्चे हैं, ठीक हो गया। इसके भी चार बच्चे हैं, ठीक है, इसके भी चार बच्चे हैं, ठीक है, और इसके भी चार बच्चे हैं। मिसाल हमने ले लिया, ठीक है। अब इनके हर बच्चों का नाम सेम है। देखिए ना, वालिद का नाम तो उसके साथ आएगा, लेकिन बाकी बच्चों के नाम सेम है। अब लिखेंगे आपको समझ आ जाएगा। तो पहले टेंस जो हम लिखने जा रहे हैं ना, पहले वाले का नाम है, पी से मैं शो कर रहा हूँ, present indefinite, present indefinite tense, ठीक है, present indefinitentense, क्योंकि प्रेजेंट, देखिए ना, इसके बड़े बेटे का नाम है presentindefinitentense, तो इसके बड़े बेटे का नाम क्या होगा? पास्ट indefinite tense. नाम सेम है इनके, बड़े का बड़े का, दूसरे का दूसरे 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 के साथ, तीसरे का तीसरे के साथ, नाम सेम है, ठीक है। अगर ये प्रेजेंट इंडेफिनेट था तो ये पास्ट इंडेफिनेट हो जाएगा, ठीक है। तो इस ये क्या हो जाएगा आप लोग खुद बता सकते हैं अभी, ये फ्यूचर इंडेफिनेट हो जाएगा, ठीक है, ये फ्यूचर इंडेफिनेट हो जाएगा, ये इंडेफिनेट है, आगे आप लोग समझ आना, मैं शॉर्ट लेकर आऊँ। तो ये तो हो गया, ये पहले बड़े जो बड़ा बेटा था ना उनका नाम सेम था, अब दूसरी का भी सेम है। किस तरह, ये अगर पास्ट प्रेजेंट इंडेफिनेट था तो ये प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस है, प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस। अगर ये प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस है तो ये क्या होगा, ये होगा पास्ट कॉन्टीन्यूस, ठीक है। तो ये क्या होगा आप लोग खुद बता सकते हैं, फ्यूचर कंटिन्यूस। देखिए नाम सबके सेम आ रहे हैं, फ्यूचर कंटिन्यूस, ठीक है। तो अभी तीसरे की बात करते हैं, तीसरे का नाम क्या है, प्रेजेंट सबके साथ लगना है, पास्ट सबके साथ लगना है, फ्यूचर सबके साथ लगना है, बाकी चेंज होते जाना है। ये क्या है, प्रेजेंट, ठीक है, present perfect tense, present perfect tense. तो ये क्या होगा, पास्ट परफेक्ट टेंस, ठीक है। तो ये क्या होगा, future perfect tense, future perfect tense. तो ये हो गया। अब आखिरी बच्चे की बात करते हैं, सबसे छोटे बच्चे की। सबसे छोटे बच्चे का नाम क्या है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस, ठीक है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। तो फिर इसका लास्ट बच्चे का नाम क्या होगा, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस, ठीक है। तो अभी फ्यूचर वाले लास्ट के नाम क्या होगा आप लोग खुद बता सकते हैं, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो ये टोटल बारह टेंस होते हैं, चार ये, ठीक है, हर एक तीन तीन भाई हैं ना, हर एक के चार बच्चे हैं, चार तिया बारह होते हैं ना, तो टोटल हमारे पास टेंस जो होते हैं वो बारह होते हैं। अब हमने वन बाय वन डिस्कस करना है कि प्रेजेंट इंडेफिनेट क्या होता है, पास्ट इंडेफिनेट क्या होता है, इस तरह करते करते हमने मज़ीद इसको समझना है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं प्रेजेंट indefinite tense को। गौर करें, प्रेजेंट indefinite tense अगर किसी को आ गया तो बाकी टेंस बहुत आसान है, इंतहाई आसान है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ, ये पहले एक रिव्यू था समझने के लिए। Present indefinite, present indefinite tense, ठीक है, प्रेजेंट indefinite tense, देखिए ना ये वाला, ठीक है, हम इसको शुरू कर रहे हैं, प्रेजेंट indefinite tense. देखिए प्रेजेंट indefinite tense, इसकी english english एक डेफिनेशन होती है जो कि ख़ास इंपॉर्टेंट नहीं है, छोड़ो, कोई ज़रूरत नहीं है उसको समझने की। बस हम यहाँ पर थोड़ा इतना समझते हैं कि प्रेजेंट indefinite tense जो है ये हमारे डेली रूटीन के बारे में बताता है और यूनिवर्सल ट्रूथ के बारे में बताता है। यूनिवर्सल ट्रूथ के मतलब कुदरती सच्चाई, ठीक है, और डेली रूटीन और हैबिचुअल एक्शन यानी कि हमारे आदात के बारे में बताता है। कैसे, मैं कहूँ ना कि सूरज चमकता है तो चमकता है ना, सूरज सॉरी सितारे चमकते हैं तो सितारे चमकते हैं, सूरज गुरूब होता है तो इसका मतलब ये है कि कभी भी उर्दू फ़िक्रों के आखिर में ता है, ते हैं, ती हूँ वगैरह आता हो, ठीक है। यानी कि अगर किसी भी उर्दू फ़िक्रे के आखिर में आपको ता है, ते है, ती हूँ वगैरह नज़र आता हो ना, तो उसका मतलब हंड्रेड परसेंट ये है कि वो present indefinitense है, ठीक है। अब कैसे, वो क्रिकेट खेलता है, हम सोते हैं, वो बाज़ार जाता है, हम खेलते हैं, वो रोती है, देखिए सब में ती आ रहा है, तो इसका मतलब क्या, इसका मतलब ये है कि वो presentindefinitense है। अब हम सेंटेंस कैसे बनाना है, तो हर सेंटेंस बनाने के लिए एक फार्मूला होता है हर टेंस का। फार्मूला ये है कि एक है सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब, ठीक है, सॉरी presentindefinitense का जो फार्मूला होता है ना, subject plus first form of verb, first form of verb के साथ कभी एस लगता है, कभी ई एस लगता है, कभी आई ई एस लगता है, और plus object plus full stop. अब हम इसको वन बाय वन डिस्कस करेंगे कि सब्जेक्ट क्या है, वर्ब क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है। गौर से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब सब्जेक्ट की बात कर लेते हैं, ठीक है। सब्जेक्ट जो है, मैं कहता हूँ कि doer of an action, doer of an action is called subject, मतलब जुमले में काम करने वाला सब्जेक्ट कहलाता है। अब मैं अपनी मिसाल देता हूँ, मैं कहता हूँ कि नबील क्रिकेट खेलता है, तो जुमले में देखो क्रिकेट कौन खेलता है, नबील खेलता है ना, तो नबील क्या हुआ, सब्जेक्ट हुआ। अगर मैं कहता हूँ कि वो बाज़ार जाता है, वो बाज़ार कौन जा रहा है, वो जा रहा है, तो वो कौन है, वो सब्जेक्ट हो गया। तो ये सब्जेक्ट कहलाता है कि यानी जुमले में काम करने वाला, जुमले में काम करने वाला सब्जेक्ट कहलाता है। अब बात कर लेते हैं वर्ब की। वर्ब क्या होता है? अच्छा, तो हम वर्ब के बारे में बता रहे थे, वर्ब क्या होता है। देखें वर्ब जो है ना, इसको उर्दू में कहते हैं फेल, ठीक है। अगर मैं इसकी डेफिनेशन लिखूं कि it shows, it shows an action, जो वर्ब होता है ना, ये जुमले में एक्शन को शो करता है। अब जुमले में एक्शन क्या है, आप अगर उर्दू में देखें ना कि वर्ब क्या होता है, एक छोटी सी ट्रिक है भैया, वो ये है, देखिए अगर किसी भी उर्दू लफ्ज़ के आखिर में नून अलिफ ना आ जाए ना, वो हंड्रेड परसेंट जो है ना वो वर्ब है। अब देखो कैसे, खाना, पीना, धोना, चलना, सोना, रोना, लड़ना, खेलना, देखिए सब में नून अलिफ ना आ रहा है ना, तो ये वर्ब है। बहुत ज़बरदस्त ट्रिक है, ठीक है, यानी कि जुमले में एक्शन शो करता है। मैं कहता हूँ नबील क्रिकेट खेलता है, खेलना आ गया ना वर्ड, खेलता है, खेलना रिलेटेड है ना, तो इसमें खेलना क्या हुआ, खेलना वर्ब कहलाता है, ठीक है। इसको मज़ीद आगे अप्लाई करेंगे, तो इसको याद रखना है। फिर लास्ट में बचता है हमारे पास ऑब्जेक्ट, कि ऑब्जेक्ट क्या होता है। देखें जुमले में काम को रिसीव करने वाला ऑब्जेक्ट कहलाता है। मैं लिखता हूँ The receiver of an action, receiver of an action, जुमले में काम को काम को रिसीव करने वाला ऑब्जेक्ट कहलाता है। अब फिर वही मिसाल दूंगा, नबील क्रिकेट खेलता है। देखें ना, मैं लिखता हूँ नबील क्रिकेट खेलता है। देखें ना, नबील क्रिकेट खेलता है, नबील क्या है, जो काम कर रहा है, ये तो सब्जेक्ट हुआ, ठीक है। अब खेलता, खेलना से रिलेटेड है ना, तो ये क्या हुआ, ये वर्ब हुआ। तो बचा क्या, क्या कर रहा है ना, खे, खेल तो रहा है, क्या खेल रहा है, क्रिकेट पे ऊपर काम हो रहा है ना, तो क्रिकेट हमारा ऑब्जेक्ट है, ठीक है। हम पे जिस पे काम कर रहे हैं ना, वो हमारा ऑब्जेक्ट कहलाता है। तो ये तो टोटली हम उसी फार्मूले को लिख देते हैं कि subject plus first form of verb, first form of verb के साथ कभी एस लगता है, कभी ई एस, कभी आई ई एस और फिर ऑब्जेक्ट। अभी हमने ये देखना है कि वर्ब के साथ कब हम फर्स्ट, कब एस लगाएंगे, कब ई एस लगाएंगे, कब आई ई एस लगाएंगे। देखें, अगर कोई भी वर्ब अगर वॉवल से ख़त्म हो जाए ना, ए ई आई ओ यू, ये वॉवल हैं, ठीक है। कोई भी वर्ड अगर वॉवल हो या फिर double S H S C H हो, जेड हो, ठीक है, वाई हो, ठीक, और ये वर्ड्स एक्स हो, ठीक, ये वर्ड याद रखने आपने। किसी भी जो वर्ब है, किसी भी वर्ब इन लफ्ज़ के आखिर में ख़त्म हो जाए ना, उसके साथ हम ई एस लगा देंगे। एग्जाम्पल किस तरह है, एग्जाम्पल ये है, मैं लिखता हूँ ना कि गो, सेंटेंस में गो आता है ना, गो के बाद हमने कहा ना कि ओ में इन अल्फाजों के साथ कोई ख़त्म हो जाए तब उसके आगे हम ई एस लगा देंगे। तो ये ओ यहाँ पर मौजूद है ना, तो हम यहाँ ई एस लगा देंगे, ठीक है। इसके बाद फिर एक और एग्जाम्पल है, वॉश, एस एच, देखें एस एच यहाँ पर है, हाँ यहाँ होना चाहिए एस एच, ठीक है। एस एच जैसे ही एंड होगा इन अल्फाज में तो हम यहाँ पर ई एस लगा देंगे। तो ई एस का यूज़ हमें समझ आ गया कि फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब के साथ ई एस कब लगाना है, ठीक है, ई एस का हमें समझ आ गया। अब हम ये पता करेंगे कि आई ई एस कब लगाते हैं, ठीक है। अगर कोई भी कोई भी जुमले में ना हमारे पास present indefinitense में वाई आता हो ना, वाई आता हो, ठीक है, वाई आता हो, बशर्ते कि वाई से पहले कोई वॉवल ना हो। अगर वाई से पहले यहाँ पर वावल होता है तब ये एप्लीकेबल नहीं है। तो मैं ये कहता हूँ कि वाई आता हो तो लास्ट में वाई कट जाता है, एफ एल वाई काटने के बाद आई ई एस लगाते हैं। गौर करना है, फिर ख्याल से देखना है क्या होता है। क्राई में लिख देता हूँ दोबारा, जब भी presentindefinitense में सेंटेंस अगर वर्ब हमारे पास क्राई आ जाए या वाई लास्ट में आ जाए, शर्त याद रखना, इससे पहले कोई वावल ना हो, तब हम क्या करते हैं, सी आर वाई को रिमूव करके आई ई एस लगाते हैं। अगर ठीक है, अगर कोई वाई आ जाए तो फिर क्या करना है, पी एल ए वाई। इस कंडीशन में हम वाई को रिमूव नहीं करेंगे, इस कंडीशन में हम सिर्फ एस लगा देंगे, ठीक है। अगर इन दोनों कंडीशंस के अलावा, ये जो मैंने ये वावल बताए हैं और ये आई ई एस का बताया है, इन कंडीशंस के अलावा बाकी जो भी वर्ब आ जाए वहाँ पर हम सिर्फ एस लगाएंगे। कैसे? मिसाल मैं लिखता हूँ कुक, कुक लगा दिया ना, तो कुक के आगे क्या होगा, के है ना, यहाँ पर भी के नहीं था और वाई वाला किस्सा भी नहीं था, तो मैं यहाँ पर एस लगाऊंगा, कुक्स हो जाएगा। तो ये सारी बेसिक नॉलेज है present indefinitense के बारे में। अब हम अगले पार्ट में आपको बताएंगे कि presentindefinitense के सेंटेंस कैसे बनते हैं।